हेलो एवरीवन, मैं Yashwant Kumar, chemistry faculty at Allen online program, आप सभी का स्वागत करता हूँ इस पॉडकास्ट वीडियो में, जिसमें हमारे साथ हैं केमिस्ट्री के एक्सपर्ट गौरव शर्मा सर, जो कि एलन में फंक्शनल टीम मेंबर भी। तो sir, welcome to this video.
Thank you, thank you Yashwant sir. तो आज हमारे लिए ये पॉडकास्ट बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि ये ऐसा टाइम है जब बच्चों के मुश्किल से करीब दो महीने रह गए हैं JEE Main एग्जामिनेशन के लिए। आज इस पॉइंट ऑफ टाइम पे बच्चे वो सुनना चाहते हैं कि सर अब मैं अब क्या पढ़ूं अगले दो महीने में, मुझे पिन पॉइंटेड अप्रोच बता दो जिससे कि जो जो मैं पढ़ूं वो सब कुछ मेरे मार्क्स कन्वर्जन में हेल्पफुल हो, मेरी मैक्सिमाइजेशन ऑफ मार्क्स कर दे। तो आज पूरा फोकस हमारा उसी पे है। उन बच्चों के लिए भी है जो अच्छा कर रहे हैं, उन बच्चों के लिए भी जिनके अभी भी कुछ कुछ शॉर्ट कमिंग्स हैं अपने किसी चैप्टर्स में, किसी टॉपिक्स में। तो हम ये बोलेंगे बच्चों आपको किस पे एम्फेसाइज करना है, क्या क्या आप करेंगे जिससे आपके एफर्ट्स का हंड्रेड परसेंट कन्वर्जन ऑफ मार्क्स हो जाए अपने आने वाले JEE Main एग्जामिनेशन में।
तो सर मैं इसी में ऐड करना चाहूँगा कि क्या होता है सर, बच्चों को, बच्चों ने पढ़ रखा है सर, आ, सभी सारे चैप्टर्स उन्होंने कवर भी कर रखे हैं, लेकिन स्टिल दे फील कि आप कोई से पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर को कौन सा टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करें सर, या उनका कोई अगर टॉपिक वीक है तो फिर उस पर ज़्यादा टाइम दे ना दें, तो सर ये बहुत असमंजस की स्थिति रहती है, तो इससे कैसे बाहर निकला जा सकता है सर?
देखिए सर, हम लोग एलन में हमेशा से जो एकेडमिक एक्सेलेंस की लेगेसी लेके चल रहे हैं उसमें हम हमेशा एक साइंटिफिक पूरा आर एन डी करते हैं और जो साइंटिफिक आर एन डी होती है उसमें हम लोग कोशिश ये करते हैं कि बच्चों को एग्जैक्ट वो बताया जाए without being carried away by the emotions of the chapter. बच्चों को भी अब यही ध्यान रखना है कि मुझे कौन सा टॉपिक पसंद है, बजाय उसके कि जो मेरे लिए ज्यादा मार्क्स फैचिंग टॉपिक है मुझे उस तरफ जाना है। सर आज उसी साइंटिफिक एनालिसिस की हम लोग बात करने वाले हैं। हम chapter wise chapter, topic wise topic बच्चों से वही डिस्कशन करेंगे और देखिए बच्चों को कितना ज्यादा फायदा होने वाला है। They will really love this.
Okay sir, तो फिर शुरुआत करते हैं इसकी। तो सबसे पहले चैप्टर के बारे में सर बात करेंगे अपन, जो कि केमिस्ट्री की शुरुआत ही होती है सर इलेवेंथ में।
बिल्कुल सर। हाँ
तो हम आज मोस्टली तो इस वीडियो में फिजिकल केमिस्ट्री इलेवेंथ पार्ट जो है उसी के चैप्टर्स के बारे में बात करेंगे। तो सर शुरुआत करेंगे अपन मोल कॉन्सेप्ट से। तो सर मोल कॉन्सेप्ट के बारे में आपके क्या ख्याल है कि किन किन टॉपिक्स पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए?
सर, ये मोल कंसेप्ट जो हमारा कॉइन टर्म है ये एनसीईआरटी में some basic concepts of chemistry करके दे रखा है और इसके तो क्वेश्चंस हमेशा इंपॉर्टेंट ही रहे हैं। अब जैसे मैं आपको बताऊं, इसमें बहुत सारे सब टॉपिक्स हैं, जैसे nature of matter, particles of matter, uncertainty, ये सब मेजरमेंट्स। पर हमारे इसमें कुछ खास टॉपिक्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं।
जी।
जैसे कि हमारा स्टोइशियोमेट्री पे हमारे क्वेश्चंस आते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट, पीओएसी वगैरह पे जो क्वेश्चंस आते हैं वो अच्छे इंपॉर्टेंट है। और आजकल के टाइम पे कंसंट्रेशन टर्म्स तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता चला जा रहा है। अगर हम लास्ट ईयर 2024 का ट्रेंड देखें तो जितने भी मोल कंसेप्ट पे क्वेश्चंस आए उसमें ऑलमोस्ट 70% क्वेश्चंस तो हमारे कंसंट्रेशन टर्म्स पे ही आ गए।
अच्छा।
तो बच्चों को मैं जरूर बोलूंगा कि अगर उनको इस चैप्टर में कुछ भी तैयार हो, नहीं तैयार हो, अगर तैयार है तो उसको एम्फेसाइज करिए और अगर नहीं तैयार है इस पर ध्यान दीजिए। कौन सा स्टोइशियोमेट्री मतलब लिमिटिंग रिएजेंट, पीओएसी वगैरह पे जो इक्वेशन बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं वो, और इसके अलावा कंसंट्रेशन टर्म्स।
तो सर आप बोलना चाहते हैं कि जो आपने टॉपिक्स बताए हैं कि अगर बच्चा इन टॉपिक्स पर अच्छे से फोकस कर लेगा और अच्छे से इन पे ध्यान दे लेगा तो आ, उसको जैसा आपने बताया कि मैक्सिमम रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिल पाएगा।
बहुत बढ़िया सर आपने कॉइन किया term maximum return on investment. Sir आजकल तो ये टर्म ना बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है, लोग बिजनेसेस वगैरह में भी जब बात करते हैं तो सीधे आरओआई की बात करते हैं।
बिल्कुल।
तो आपने बढ़िया आरओआई की बात कर ली। बच्चे का किसमें टाइम इन्वेस्टमेंट हो जिससे उसका return in terms of maximisation of marks अपने आने वाले JEE Main में हो। बिल्कुल बैंग ऑन टारगेट यही है, लिमिटिंग रिएजेंट, पीओएसी, स्टोइशियोमेट्री के हिसाब से और कंसंट्रेशन टर्म्स, जिस चैप्टर की हम बात कर रहे हैं मोल कंसेप्ट।
तो सर मोल कॉन्सेप्ट के बारे में बहुत अच्छे से आपने एक्सप्लेन किया, आई होप बच्चों को ये इससे काफ़ी मदद होगी। तो सर अब नेक्स्ट चैप्टर पे मूव करते हैं।
हाँ जी।
तो अगला चैप्टर आता है सर हमारा एटॉमिक स्ट्रक्चर, जो कि एनसीईआरटी में स्ट्रक्चर ऑफ एटम के नाम से भी दिया गया है। तो सर इसके बारे में थोड़ा सा बच्चों को बताइए कि इस चैप्टर के बारे में सर बच्चों का थोड़ा सा कंफ्यूजन हमेशा से रहता है कि वो शुरुआत में तो कुछ थियरी पढ़ता है सर, कुछ मॉडल्स के बारे में जानता है, फिर जब जैसे जैसे लेटर ऑन पार्ट में जब हम मूव करते हैं तो हम लोग आ, क्या नाम से बोहर मॉडल और साथ ही साथ आ, सर आगे जो और भी मॉडल्स हैं उनके बारे में चर्चा करते हैं, श्रोडिंजर के बारे में फिर लास्ट में हम पढ़ाते हैं।
हम्म।
तो सर बच्चों को क्या एक कन्फ्यूजन होता है कि किस पर ज़्यादा फोकस करें, किस टॉपिक पर ज़्यादा ध्यान दें। तो सर प्लीज़ आप थोड़ा सा बताइए इसके बारे में।
देखो सर मैं आपको बताऊँ, एटॉमिक स्ट्रक्चर चैप्टर अपने आप में इंपॉर्टेंट है। जैसे मोल कंसेप्ट में ठीक ठाक क्वेश्चन आते हैं, उससे भी ज्यादा क्वेश्चन हमने देखा है ट्रेंड ये एटॉमिक स्ट्रक्चर से आते हैं। अब एटॉमिक स्ट्रक्चर से अगर ज्यादा क्वेश्चन आते हैं तो बच्चे के मन में आता है कि सर एटॉमिक स्ट्रक्चर में ऐसा कौन सा पार्ट मैं तैयार करूं।
जी सर।
मैं आपको सही बताऊं, बच्चों को पता नहीं रियलाइजेशन है कि नहीं, सबसे ज्यादा क्वेश्चन हमारे क्वांटम नंबर्स से आते हैं।
अच्छा।
अगर हमें पता है क्वांटम नंबर्स क्या है, उनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वगैरह कैसे लिखते हैं, न्यूट्रल एटम की, कैटाइंस की, एनाइंस की, मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन वहीं से आते हैं। इसके अलावा एक और हमारा टॉपिक है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम पे भी बच्चों को एम्फेसाइज करना चाहिए। हालांकि कुछ और टॉपिक्स है जैसे de Broglie, quantum mechanical model, इस पे भी अब अच्छा खासा ट्रेंड शिफ्ट हो गया है, हमें इसको भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। इसके अलावा अगर कोई बच्चा टॉपिक कर सकता है तो मैं तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के नाम दूंगा। तो अगर मैं इसको फिर से नटशेल में बोलना चाहूँ तो क्वांटम नंबर्स पे हमें काम करना है, जरूर करना है, अच्छे से करना है। इसके अलावा हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम पे काम करना है और de Broglie wavelength, Heisenberg uncertainty principle, इस यहाँ इस एरिया से क्वेश्चंस आते हैं और क्वांटम मैकेनिकल मॉडल से। और टुवर्ड्स द एंड अगर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट भी आपने तैयार कर लिया तो मुझे लगता है आपके majority of questions atomic structure से आने वाले एग्जाम में पक्का कवर हो जाएंगे।
तो सर इस चैप्टर के बारे में मैं भी थोड़ा सा काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर लगता है सर मुझे भी है।
हम्म,
तो मैं भी इसमें दो टॉपिक मुझे बड़े अच्छे लगते हैं सर, जैसे कि एक तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और श्रोडिंजर इक्वेशन।
हम्म।
तो इन दोनों टॉपिक्स के बारे में क्या ख्याल है सर कि बच्चा क्या है इन टॉपिक्स के बारे में थोड़ा सा आ, ऐसा सोचता है कि यार ये थोड़े टफ है, मुझे कम समझ में आ रहे हैं, तो इनको तैयार करना चाहिए सर उनको या फिर छोड़ देना चाहिए, क्या लगता है आपको सर?
देखिए सर मैं एक बार बताऊं आपको, हमें इमोशन से कैरिड अवे नहीं होना। अगर हमें इस कॉस्ट पे ये टॉपिक्स तैयार करने पड़ रहे हैं जैसे कि क्वांटम नंबर्स या फिर मैं बोलूँ हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम बोर्स मॉडल, क्योंकि ये मिले जुले टॉपिक्स हैं, तो फिर नहीं।
अगर उसको ये पता है वो क्वाइट कंफर्टेबल है क्वांटम नंबर्स पे, उसका हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम बोस मॉडल तैयार है, उसके बाद अगर उसके पास टाइम बचता है तो वो क्वांटम वेव मैकेनिकल मॉडल पे जरूर चला जा सकता है। पर हाँ, फिर भी मैं ये कहूँगा उससे ज़्यादा आसान टॉपिक्स आपके अगर हम सोचें तो हो सकता है डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस है या आपका हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है, इस पर चला जाए। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मुझे लगता है इजीली मार्क्स फिक्स कर सकता है, अगर उसके पास टाइम है तो उस पर जरूर जा सकता है।
तो सर इसमें क्या होता है कि बच्चों को एक और कंफ्यूजन रहता है कि ये हर चैप्टर में ही देखने को मिलता है कि हर चैप्टर में हम जानते हैं कि कोई पर्टिकुलर टॉपिक जो है वो थोड़ा सा टफ रहता है या फिर कोई थोड़ा सा ईजी रहता है। अब सर हम जानते हैं कि मेंस में अगर हम एग्जाम देंगे तो मार्क्स तो चार ही मिलने, आप टफ क्वेश्चन को सोल्व करो या इजी क्वेश्चन को सोल्व करें तो मार्क्स तो सर चार ही मिलने हैं।
हम्म। बिल्कुल सही कहा।
तो क्यों ना हम बच्चों को मार्क्स ओरिएंटेड स्ट्रेटेजी बताएँ कि यार आपको तो मार्क्स लेके आने हैं, है कि नहीं?
हम्म, हम्म।
आपको टफ टॉपिक और इजी टॉपिक से कोई मतलब नहीं है, आप जो इजी हैं, जो कि मिल ही रहे हैं मार्क्स, तो उन पर तो ज्यादा फोकस करें।
बिल्कुल सही। हम्म।
तो सर क्या मानते हैं आप इसके बारे
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही कहा आपने सर। क्वेश्चन किसी भी टॉपिक से आए, चाहे वो उनको आसान लगता हो टॉपिक उससे आए, चाहे उनको डिफिकल्ट लगता है टॉपिक उससे आए, और मार्क्स तो हर क्वेश्चन प्लस फोर ही देके जाएगा और नेगेटिव मार्किंग माइनस वन।
में? जी।
बिल्कुल ठीक कहा। मेरे तरफ से लास्ट अगर मैं साइनिंग स्टेटमेंट देना चाहता हूँ तो क्वांटम नंबर्स, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम और बोस मॉडल, ये तो जरूर मिलेगा। ये आसान भी चैप्टर्स हैं, इसके फटाफट आपको इसे मार्क्स भी मिल जाएंगे।
क्या बात है सर, आपने दोनों चैप्टर्स की इतनी बढ़िया से इंसाइट्स दी है, तो आई होप बच्चों को ये सर एक तरीके से मेरे हिसाब से लास्ट मोमेंट में ब्रह्मास्त्र की तरह काम करने वाला है।
बिल्कुल
तो sir moving on to the next chapter, अब हम बात करते हैं रेडॉक्स रिएक्शंस के बारे में।
हम्म।
तो रेडॉक्स रिएक्शन में सर आ, कुछ कुछ पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट भी होते हैं जिनके बारे में बच्चा क्या है पहली बार समझता है, जैसे ऑक्सीडेशन नंबर, फिर वो एन फैक्टर के बारे में जानता है। तो सर इसके बारे में थोड़ा सा इंसाइट दीजिए कि किस तरीके से बच्चा फोकस करे पर्टिकुलर टॉपिक पर और कहाँ ज़्यादा ध्यान दे।
देखिए सर, रेडॉक्स रिएक्शंस जो भी चैप्टर है इसका पूरा नाम एनसीईआरटी में दिया है रेडॉक्स एंड इक्विवेलेंट कंसेप्ट। तो बेसिकली ये इक्विवेलेंट कंसेप्ट का चैप्टर है और आपको पता है जब इक्विवेलेंट कंसेप्ट का चैप्टर है तो आप समझ सकते हैं कि फिर तो इसी पे एम्फेसिस करेगा एग्जामिनर। जी हाँ, अगर मैं ये बोलूं कि इस एग्जामिनेशन में इस चैप्टर पे क्वेश्चंस आते हैं तो ऑलमोस्ट 35 टू 40% वेटेज इसी कंसेप्ट का है, इक्विवेलेंट कंसेप्ट का। तो अगर आपको रेडॉक्स तैयार करना है और मेरे ख्याल से कर लेना चाहिए तो इक्विवेलेंट कंसेप्ट जरूर तैयार करके जाइए। हालांकि थोड़े बहुत इजी क्वेश्चंस हम देख सकते हैं ऑक्सीडेशन नंबर पे, टाइप्स ऑफ रेडॉक्स रिएक्शन पे भी देखे गए हैं।
अच्छा, तो सर हाँ, ये जो टॉपिक्स आपने बताए हैं ये थोड़े से पहली बार बच्चा इनसे इंट्रोड्यूस होता है, लेकिन ये उसको जरूर करना चाहिए क्योंकि मेरे हिसाब से सर ये जो इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट वाला टॉपिक है तो ये उसको बच्चे को आगे भी मदद करता है और फर्दर चैप्टर्स में भी, तो ये टॉपिक्स तो जरूर उसको तैयार करने चाहिए।
बिल्कुल सर, मैं तो बोलता हूँ केमिस्ट्री पूरी ही एक तरह से टिकी हुई है इक्विवेलेंट कंसेप्ट पे, फलक्रम है केमिस्ट्री के एक तरह से जो भी हमारा केमिकल रिएक्शंस होते हैं, क्योंकि सबसे बच्चों से हम लोग क्या बोलते हैं, भाई इक्विवेलेंट कंसेप्ट बनाई इसलिए गया कि दुनिया भर की जो भी केमिस्ट्री चल रही है वो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पे चल रही है, जिसके जो कि एक्चुअली इक्विवेलेंट कंसेप्ट का आधार है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, क्या बात बताई है आपने।
हम्म।
तो सर रेडॉक्स के बारे में भी आपने काफ़ी अच्छे तरीके से समझा दिया है कि क्या-क्या आपने।
बच्चों को ध्यान देना है। तो सर हम नेक्स्ट चैप्टर पे चलते हैं। अब हम सर बात करेंगे थर्मोडायनेमिक्स के बारे में। तो सर ये जैसे नाम सुनता है ना बच्चा, तो थोड़ा सा उसके मन में एक डर सा आ जाता है कि वो क्या करे ये थर्मोडायनेमिक्स, जब क्योंकि सर वो फिजिक्स में भी इसको देखता है तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उसको ऐसा लगता है कि यार ये तो केमिस्ट्री का, फिजिकल केमिस्ट्री का सबसे भारी चैप्टर है और इसके क्वेश्चंस मैं बनाऊं ना बनाऊं, इस चैप्टर पे फोकस करूं या ना करूं। तो सर आप इस चैप्टर को किस तरीके से देखते हैं, सबसे पहले तो ये बताइए सर।
सर मैं आपको बताऊं, ये तो काफ़ी कंसेप्ट वाला चैप्टर है। इस चैप्टर को हम बहुत ज़्यादा सुपरफिशियली करके नहीं जा सकते। नो डाउट ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, पर एक बात मैं बोलूंगा सर, यहाँ पे मैं बच्चों को एक आसान काम कर देता हूँ। अगर वो इस चैप्टर को बहुत अच्छे से नहीं कर पा रहे, मैं जानता हूँ कई सारे बच्चों का ये पेन पॉइंट है, तो एक काम करते हैं, इस चैप्टर को मैं मार्क्स में कैसे कन्वर्जन पे लेके आना है वो बता देता हूँ।
बिल्कुल।
सर एक तो सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे गिब्स फ्री एनर्जी जो हमारे से पूछा जाता है, स्पॉन्टेनिटी पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो आपका हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन जो है वो हमें पक्के से रखना है तैयार। Delta G is equal to delta H minus T delta S, इसी पे ही क्वेश्चन ज्यादातर आ रहे हैं सर।
बिल्कुल।
मतलब जितने भी अभी तक क्वेश्चन आए हैं, अगर मैं बोलूं ऑलमोस्ट 25% क्वेश्चन इसी पे बेस्ड आए हैं, तो बच्चे को समझ में आया था कि बस इतना सा टॉपिक मैं तैयार कर लूं, मेरा काम हो जाएगा। मतलब उसको एंट्रोपी वगैरह निकालने की जरूरत नहीं है, केवल उसको यही निकालना है delta G is equal to delta H minus T delta S का कैसे हम लोगों को एप्लीकेशन करना है, ये समझ में आना चाहिए। एक और छोटी सी बात आसान कर देता हूं सर मैं। होता क्या है सर, हमारे यहाँ जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं बॉम्ब कैलोरीमीटर पे, relationship of delta H delta U Kirchhoff's equation पे। मतलब ये थर्मोकेमिस्ट्री का वो पार्ट है जो आसान पार्ट है, आपको पता है ये मार्क्स फैचिंग पार्ट भी है। और जो मैंने आपको बताया सर, अगर बच्चा ये तैयार कर लेता है तो हमारे जो पिछले जो ट्रेंड्स हैं फाइव सिक्स ईयर्स के, वो ये कहते हैं कि ऑलमोस्ट जितने भी क्वेश्चन आए अपने थर्मोडायनेमिक्स के, उसमें ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट के टाइप के क्वेश्चन तो इसी से आए हैं। तो आप बड़े इजीली समझ सकते हैं कि हमारा मेजर एम्फेसिस अगर थर्मोडायनेमिक्स में क्वेश्चंस करा है JEE Main का, तो इन्हीं टॉपिक्स पर है। फिर से बताऊंगा मैं concluding, delta G is equal to delta H minus T delta S, मतलब आपको गिब्स एनर्जी चेंज की बात करनी होगी। साथ में वो आपका डेल्टा एच डेल्टा यू जिसका चेंजेस हम देखते हैं किरचॉफ्स इक्वेशन, टेम्परेचर के चेंजेस होते हैं ना जो आपके डेल्टा एच डेल्टा यू वाले, वो, और साथ में बॉम्ब कैलोरीमीटर क्वेश्चन जहां हीट ऑफ कंबशन निकाल के हम कैसे उसको delta H is equal to delta U plus delta N G R T करते हैं, वो इक्वेशंस वगैरह लिख के।
बिल्कुल।
बस अगर इस पे वो कर देगा, मैं आपको बता रहा हूं, अगर वो बाकी चीजें नजरअंदाज भी कर देगा, उसके पास टाइम कम है, तब तो मैं पक्का बोलता हूं उसको, इससे उसका काफी हद तक काम चल जाएगा।
तो सर आप ये तो बोलते हैं कि इस चैप्टर को छोड़ना तो बिल्कुल नहीं है, छोड़ना तो नहीं है, साथ ही साथ इस चैप्टर से अगर बच्चों को थोड़ा सा, अगर बच्चों को थोड़ा सा आ, डर भी लगता है तो ये जो पर्टिकुलर टॉपिक्स आपने बताया सर, ये मैं भी फील करता हूँ कि इतने टफ नहीं है, इजी वे में टॉपिक्स हैं और इनको अगर वो पढ़ लेता है तो डेफिनेटली मार्क्स उसके आ जाएंगे और स्कोरिंग रहेगा उसके लिए।
नहीं सर। हम्म। हम्म। सर बल्कि मैं कहूँ ये तो इजी एरिया ही है इस टॉपिक का, इसी से क्वेश्चंस आ रहे हैं। अब आपने आज बात ही इतनी अच्छी करवा दी है शुरुआत से ही कि हमें बच्चों से वो बात करनी है कि उसके लिए जो आसान भी हो जाए और मार्क्स भी लेके आ जाए।
बिल्कुल।
और मैं आपको सीरियसली बता रहा हूँ, हमारे इस डिस्कशन से बच्चों को मैक्सिमम फायदा होने वाला है और सारा ही साइंटिफिक है, ये किसी का पर्सनलाइज नहीं है, इसमें कोई सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व नहीं है।
बिल्कुल।
ये सारा के सारा हम जो कर रहे हैं एनालिसिस सब साइंटिफिक बेसिस पर कर रहे हैं, with the basis of data. Data पे सब कुछ चलेगा, हमारे जो एग्जामिनेशन ट्रेंड है, एग्जामिनेशन पैटर्न है, उस हिसाब से चल रहा है।
बिल्कुल सर, ये तो इंजीनियर्स के खून में ही होता है कि हम वो हमेशा डेटा पे बात करते हैं कि ये आपके फिगर्स हैं, ये आपका आपने इन्वेस्ट किया है, ये आपका आउटपुट है।
जी बिल्कुल सर।
तो इसी तरीके से अपन इंजीनियर्स बात करते हैं सर।
हम्म।
और होपफुली जब बच्चे आईआईटी जाएंगे तो इंजीनियर्स बनेंगे, तो हम लोग एक तरीके से उनके खून में ये वाली बात अभी से ही डाल देते हैं कि आपको कहाँ पर इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करना है ताकि आपको मैक्सिमम आउटपुट मिल सके।
हम्म।
तो सही बात है सर ये।
बहुत बढ़िया।
तो सर थर्मोडायनेमिक्स के बारे में भी आपने बहुत अच्छे से बता दिया है। अब हम नेक्स्ट चैप्टर पे मूव करते हैं। तो सर अब बात करेंगे हम इक्विलिब्रियम के बारे में। तो इक्विलिब्रियम में भी हम सबसे पहले बात करेंगे सर केमिकल इक्विलिब्रियम के बारे में। तो सर ये चैप्टर क्या है कि आ, बच्चे यहाँ पर कुछ कुछ जैसे डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के कुछ क्वेश्चंस होते हैं, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के कुछ क्वेश्चंस होते हैं। तो ये बच्चा यहाँ पर देख के इनको थोड़ा सा अजीब सा फील करता है कि यार ये किस तरीके की कैलकुलेशंस मेरे साथ हो रही है, तो वो थोड़ा सा अलग अलग फील करता है। तो क्या उसको ऐसा करना चाहिए ताकि वो आ, इस पर अच्छे से कमांड कर सके सर?
देखिए सर, मैं आपको बताऊँ, एनसीईआरटी में इक्विलिब्रियम नाम का एक ही चैप्टर है।
बिल्कुल।
हालांकि जनरली हम लोग इसको दो दो पार्ट्स में पढ़ रहे हैं, एक केमिकल इक्विलिब्रियम और एक आयनिक इक्विलिब्रियम।
बिल्कुल।
केमिकल इक्विलिब्रियम बहुत छोटा सा चैप्टर है, बहुत आसान चैप्टर है।
ठीक है।
और इसमें भी सबसे अच्छी बात यह है कि हमारा ऑलमोस्ट 40% वेटेज जो है, जो क्वेश्चंस आए हैं, बल्कि 40 इनफैक्ट 60% वेटेज तक भी कह सकता हूं मैं, 60% वेटेज जो है क्वेश्चंस का ऑलमोस्ट वो केवल स्टार्टिंग वाले पार्ट पे है। Law of mass actions, KP कैसी केसी कैसे लिखते हैं, उसका रिलेशनशिप, थोड़ी बहुत उसकी एप्लीकेशन। मतलब अगर मैं बोलूं कि अब पिछले से लाइक छह साल में 58 क्वेश्चंस अगर आए हैं केमिकल इक्विलिब्रियम पे, तो 39 क्वेश्चंस तो इसी टॉपिक पे आए हैं जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ।
अच्छा, ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट हो गया है।
Law of mass actions, KP KC, हाँ जी, 60% है आराम से। तो बच्चों को बड़ा आराम से हम लोग खुल के बोल सकते हैं कि आपको तो टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, आपके लिए तो हमने जैकपॉट लगा दिया, आप केवल ये तैयार जरूर करिए केमिकल इक्विलिब्रियम में, आपका काम हो जाएगा।
बिल्कुल। जो क्योंकि सर बच्चा सर थर्मोडायनेमिक्स में भी थोड़ा सा इक्विलिब्रियम के बारे में जान लेता है जब हम डेल्टा जी की बात करते हैं तो, तो वहीं से वो फिर कनेक्ट भी कर सकता है कि किस तरीके से डेल्टा जी को हम इक्विलिब्रियम से कनेक्ट करें और फिर आगे फर्दर इसको स्टडी करें।
हाँ जी बिल्कुल सर। हम्म।
तो इस पर जो मेन मेन टॉपिक्स है सर, एक तो स्टार्टिंग वाला पार्ट जैसे आपने बताया कि लॉ ऑफ मास एक्शन और जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है अपने डिफरेंट टाइप के, इन पर बच्चों को फोकस करना है।
हम्म। हम्म। जी।
और इसके अलावा क्या बताया सर आपने?
मैं तो कह रहा हूँ इसी पे फोकस करना है।
अच्छा।
अगर उसके पास फिर भी टाइम है तो मैं तो बोल दूंगा थोड़ा रिलेशनशिप जो होता है हमारा गिब्स फ्री एनर्जी चेंज का, क्यूसी, और केसी वाला, बस इससे ज़्यादा नहीं। अगर आप वो फर्स्ट पार्ट पे कर रहा है एम्फेसाइज काफ़ी है।
तो सर इसमें एक बच्चों का थोड़ा सा पिन पॉइंट रहता है ले चैटलियर प्रिंसिपल, तो इसके बारे में क्या ख्याल है सर आप?
देखिए ली शैटलियर प्रिंसिपल्स पे अगर मैं आपको बोलूँ तो पिछले चार साल में केवल तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं।
अच्छा।
आपको आश्चर्य हो रहा होगा, बच्चों को एग्जैक्टली अगर यही साइंटिफिक एनालिसिस हम दे देते हैं तो उनको कहीं ना कहीं एक रिलीफ मिलेगा, अरे सर ये तो बढ़िया है, इतने सारे सेशंस हुए हैं JEE Main में। आप देखते हैं हर साल कितने सारे JEE Main सेशंस होते हैं और पिछले चार साल में तो बहुत ज़्यादा हुए हैं। उन चारों सेशंस का अगर हम निचोड़ निकालें, ली शैटलियर प्रिंसिपल पे केवल तीन क्वेश्चन पूछे गए। तो आप सोच सकते हैं सर, ये सारी चीजें बच्चों ने माइंड में बना रखी हैं। हमने बोला ना, अब हमें इमोशंस के साथ नहीं चलना, हमें सोचना ही नहीं है कि हमारे हिसाब से क्या अच्छा है क्या बुरा है, हमें क्या पसंद है क्या नहीं पसंद। हमें केवल एक ही बात सोचनी है, जैसे आपने शुरू में कॉइन किया था तो हम रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, हमें तो केवल मैक्सिमाइजेशन ऑफ मार्क्स करने हैं। आने वाले एग्जामिनेशन में मैं आपको दावे के संग कह रहा हूं कि जो हमारी स्ट्रेटेजी के हिसाब से चलेगा उसका केमिस्ट्री में 99 क्या 99.5 परसेंटेज भी बहुत आसानी से आ जाएगा।
यस सर बिल्कुल, क्योंकि हम जो टॉपिक्स बता रहे हैं ऐसा तो नहीं कि कोई पर्टिकुलर चैप्टर हम ऐसा बोल रहे हैं कि ये टॉपिक छोड़ दो, हम थोड़े से इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता रहे हैं कि जिन पर आजकल एनटीए फोकस कर रहा है और यहाँ सर मेजरली क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं।
हम्म।
तो अगर बच्चा यहाँ पर फोकस करेगा तो मेजर चंक तो यहीं से आने वाला है, तो उसको काफी सारी हेल्प तो होने वाली।
जी बिल्कुल सर, बिल्कुल।
बाकी अगर सर और आगे अगर बच्चे को करना है तो फिर और प्रिसाइज वे में उसको पढ़ना तो पड़ेगा ही सर।
हाँ, प्रिसाइज में पता है, हम उसको पूरा पूरा एक मैट्रिक्स दे देंगे और वो कहीं ना कहीं उससे वो हेल्प हो जाएगी उसको।
बिल्कुल बिल्कुल सर, तो बहुत अच्छे से आपने केमिकल इक्विलिब्रियम के बारे में भी बात की है सर। तो अब moving on to the next chapter जो कि आयोनिक इक्विलिब्रियम है सर। तो सबसे पहले तो बच्चे जब इसका नाम सुनते हैं ना आयोनिक इक्विलिब्रियम, तो नाम में ही सर ऐसा लगता है कि यार ये तो कोई डरावना सा चैप्टर है। और फिर जब वो पढ़ना स्टार्ट करते हैं सर तो शुरुआत में तो उनको मजा आता है, थोड़ा सा थ्योरी पढ़ते हैं, फिर धीरे धीरे जब वो पीएच कैलकुलेशन देखता है सर तो पीएच का फॉर्मूला देख के भी वो थोड़ा सा ऐसा फील करता है कि यार ये तो कर लूंगा मैं। लेकिन जब उसके बाद डिफरेंट केसेस अपन बताते हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड के बताते हैं, फिर बाद में जब वीक एसिड के केसेस या वीक बेसिस के केसेस स्टार्ट होते हैं, तब वो थोड़ा सा ऐसा फील करता है कि यार ये कौन सा टॉपिक आ गया जो कि अब तो ये मेरे पता नहीं ऐसा लग रहा है कि मैं गिव अप कर दूं। तो मतलब बच्चों का सर यहाँ पर एक वीक पॉइंट आ ही जाता है कि चलो ठीक है पीएच उसने पढ़ लिया, उसके बाद फिर अगला टॉपिक अपन पढ़ाते हैं सॉल्ट हाइड्रोलिसिस, फिर बफर आता है। तो मतलब जैसे जैसे चैप्टर आगे बढ़ता है ना सर, तो बच्चे के अंदर जो गिव अप वाली फीलिंग है ना वो डेवलप डेवलप हो जाती है। मैं एकदम ट्रू इमोशंस बता रहा हूँ सर, जो बच्चा फील करता है और क्लास में अपने को भी बताता है। I hope आपने भी ये फील किया होगा क्लास में जब पढ़ाते हैं तो। तो सर आप पहले तो मुझे इस चैप्टर का थोड़ा सा बताइए कि इस चैप्टर को बच्चे को किस तरीके से देखना चाहिए मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से।
देखिए सर, मैं आपको बताऊं, मुझे आज तक बड़ा अजीब लगता है कि बच्चों को इस चैप्टर के नाम से क्यों इतना ज़्यादा वो है, क्योंकि थोड़ा सा कैलकुलेटिव है चैप्टर। और इस चैप्टर में एक और चीज़ जो देखी जाती है वो होती है आर्ट ऑफ टेक अप्रोक्सीमेशंस। क्या आप अप्रोक्सीमेशंस कब कहाँ कैसे लेने हैं, जनरली बच्चा कई बार वहां भी फंसता है।
बिल्कुल।
मान लीजिए चलिए हम इससे भी निजात पा गए, हमने इससे भी कहीं ना कहीं कोई तरीका निकाल, हमें समझ में आ गया ना तरीका निकाल, तो अब बच्चों को कैसे अप्रोच करना है। देखो क्या होता है बच्चों, आपको स्टार्टिंग में जो रिएजेंट्स दिए गए हैं वो सब कुछ नहीं है। उन रिएजेंट्स का रिएक्ट होने के बाद फाइनली अब आपके पास क्या बचा है वो है एक्चुअली फाइनल चीज जिससे आपको सोच शुरू करनी है। कई बार ऐसा होगा आपको mixture of strong acids and strong bases भी दिए जाएंगे, तो आपको क्या करना है, आपको दोनों के ग्राम इक्विवेलेंस अलग अलग निकालने हैं। जो फाइनली रिमेनिंग पार्ट है एसिड या बेस, वो ही नेचर हो जाएगा उस सोल्यूशन का, उसी हिसाब से नॉर्मलिटी निकालेंगे और पीएच या पीओएच निकाल लेंगे। अब जैसे ही अगर आपके पास वीक एसिड्स और बेसिस के मिक्सचर भी आ जाते हैं, तब आपको एसिड और बेस के रिएक्ट करके सॉल्ट बनाने हैं। और अगर कहीं वो सॉल्ट बन गया वीक एसिड का और साथ में बचा हुआ है आपका थोड़ा सा और वीक एसिड, तो आपका वो एसिडिक बफर बन जाएगा। और अगर वो बन गया वीक बेस का सॉल्ट और साथ में बचा हुआ उसका अपना एक वीक बेस भी, तो वो बन जाएगा आपका बेसिक बफर। और मान लीजिए कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन होने के बाद सॉल्ट बचा और वो केवल केवल बचा स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का, तो पीएच हो गई सेवन न्यूट्रल। और अगर मैं इससे एक कदम आगे बढ़ूं कि वीक एसिड का सॉल्ट बचा या वीक बेस का सॉल्ट बचा या वीक एसिड वीक बेस का सॉल्ट बचा, तो हमें हाइड्रोलिसिस की बात करनी है। अगर हम लोग स्टार्टिंग रिएजेंट से नहीं घबराएं, उनके ग्राम इक्विवेलेंस के साथ फैसला करें और फिर समझें कि हम फाइनली किस मिक्सचर के साथ स्टैंड ऑन कर रहे हैं, फिर हमारा पीएच निकालना आसान। और एक मतलब मैं आपको एक रिमार्केबल स्टेटमेंट यहां देना चाहता हूं, stronger acids and stronger bases reacts first. तो जब भी पहली लड़ाई होगी स्ट्रॉन्गर की होगी, धीरे धीरे करके हम वीकर पे आते जाएंगे और फाइनली हमारे पास क्या बचा है वो हमें समझ में आ जाना चाहिए। और एक इंपॉर्टेंट बात, चाहे एसिड स्ट्रांग हो चाहे वीक हो, चाहे बेस स्ट्रांग हो चाहे वीक हो, वो लड़ाई आपस में हमेशा नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंस पे ही होगी। ऐसा नहीं हो सकता कि स्ट्रॉन्गर एसिड है तो वीक बेस के ज्यादा ग्राम इक्विवेलेंस लग जाए, नहीं। जब भी एसिड बेस के रिएक्शन होंगे हमेशा same number of gram equivalence पे ही होंगे। तो फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, स्टार्टिंग में आपको जो कुछ दिया हो उन सबको एसिड बेस को पूरा रिएक्ट कराइए, और रिएक्ट कराने के बाद लास्ट में जो स्टैंड ऑन पोजीशन है, वीक एसिड बचा है उसका सॉल्ट बचा है, वीक बेस बचा है उसका सॉल्ट बचा है, या केवल सॉल्ट बचा है, या एसिड और बेस दोनों स्ट्रांग है वो दोनों न्यूट्रलाइज हो गए, या कोई स्ट्रॉन्ग एसिड बचा है या कोई स्ट्रॉन्ग बेस बचा है, बस उस हिसाब से आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। और मैं आपको बताऊं, पीएच निकालने का तो क्वेश्चन आते ही हैं, तो इस चीज से we can not do away with it. हमें पीएच कैलकुलेशन के क्वेश्चंस करने चाहिए। और एक बार मैंने जैसे बताया ना, एक बार उसने अप्रोच बनाई, मैं आपको बता रहा हूं, ionic is going to be very easy, very easy.
तो सर जैसा ऐसा लग रहा है कि जैसे मैंने आयनिक नाम लिया, आप तो एकदम शुरू हो गए कि एकदम डीप में चले गए कि आपने सब्जेक्ट नॉलेज भी यहाँ पर दे दिया। ऐसा लग रहा है कि सर आयनिक आपके एकदम हार्ट के करीब है।
<laughs> ये तो बच्चे भी जानते हैं कि आयनिक मुझे सच में काफी पसंद है, और आयनिक है भी चैप्टर, बड़ा मजेदार चैप्टर है। और इस आयनिक इक्विलिब्रियम वाले चैप्टर में एक खास और टॉपिक है जो है सॉल्युबिलिटी।
सर सॉल्युबिलिटी एक तरीके से मैं ये कहूँगा बाकी और चैप्टर से उतना लिंक्ड भी नहीं है।
हाँ।
मान लीजिए बच्चा अगर केवल सॉल्युबिलिटी को भी ठीक से तैयार करता है, केएसपी वगैरह की बातचीत करता है, तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी से कह सकता हूँ कि उसके क्वेश्चंस जो हैं काफ़ी हद तक ठीक होने वाले हैं। तो उसको दो ही टॉपिक पे ज़्यादा एम्फेसाइज करना है इनोकुलम में, एक तो सॉल्युबिलिटी वाले कंसेप्ट पे और पीएच कैलकुलेशन, जिसके लिए मैं थोड़ा सा उसको एक अप्रोच भी दे दिया।
बहुत ही प्यारे तरीके से समझाया है।
हम्म,
आ, मैंने भी आ, जैसे आपकी बातें भी सुनी तो आयनिक इक्विलिब्रियम को एक रहता है सर बच्चों को क्या है कि अपन जब क्लास में पढ़ाते हैं तो वो जब पर्टिकुलर टॉपिक पढ़ा रहे हैं वहाँ तक उनको समझ में आ जाता है।
हम्म,
लेकिन जब पूरा चैप्टर खत्म हो गया अब मान लीजिए उनके सामने कोई क्वेश्चन आ गया तो उनको किस तरीके से अप्रोच करना है वहाँ पर सर बच्चों का सबसे बड़ा कंफ्यूजन रहता है। तो उसमें आपने एकदम पिन पॉइंट तरीके से बहुत बारीकी से अच्छे से बताया सर। तो I hope बच्चों को ये काफ़ी मदद भी करेगा। अब सर आयनिक इक्विलिब्रियम के बारे में भी हमने काफ़ी सारी बातें कर ली है। अब हम आगे बढ़ते हैं सर। अगला चैप्टर है स्टेट्स ऑफ़ मैटर। अब सर इसको देखते हैं सबसे पहले तो आपकी हँसी आ गई है तो सर इसका राज बता दीजिए पहले तो।
<laughs> एक्चुअली क्या है, स्टेट्स ऑफ मैटर ऐसा चैप्टर है जो अब लास्ट ईयर से ही JEE Main के सिलेबस से बाहर हो चुका है, पर jee advanced का अभी भी पार्ट बना हुआ है।
बिल्कुल।
तो सबसे पहली बात तो बताऊं, बच्चों को मन में एक ख्याल ही आता है कि स्टेट्स ऑफ मैटर हम पढ़ें कि नहीं पढ़ें, ऐसा ना हो जाए उससे JEE Main से क्वेश्चन आ जाए।
बिल्कुल सबसे बड़ा बिल्कुल।
होता है, बच्चे आपसे भी पूछते हैं, मेरे से भी पूछते हैं। तो मैं एक बात तो बोल सकता हूँ कि JEE Main में last year states of matter से एक भी क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं आया। तो अगर किसी बच्चे के पास समय नहीं है और वो स्टेट्स ऑफ मैटर के क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं करना चाहता अभी, तो बेहिचक बिना डरे हुए उसको छोड़ सकता है।
ठीक है बहुत अच्छी बात।
हालांकि एक बात छोटी सी जरूर बोलूंगा कि स्टेट्स ऑफ मैटर के कुछ कंसेप्ट्स हैं, जैसे आइडियल गैस कंसेप्ट है, आइडियल गैस लॉज हैं, आइडियल गैस इक्वेशन है, उसके ग्राफ्स हैं। अगर वो इससे थोड़ा सा फेमिलियर हो जाता है तो उसके और बाकी चैप्टर्स में उसको मदद मिलती है, जैसे कि थर्मोडायनेमिक्स। तो मैं ये कहूंगा कंसेप्चुअल वे में थोड़ा सा अपने आप को जोड़ के रखें इस चैप्टर को, पर हाँ न्यूमेरिकल प्रैक्टिस के लिए अभी आप इस चैप्टर को छोड़ सकते हैं। वो हमारे JEE Main में ना लास्ट ईयर आया था, और इस साल भी हमें लगता नहीं है कि एनटीए उसको एग्जामिनेशन में कहीं लेकर आएगा।
हाँ सर अभी तो सिलेबस भी इनका लगभग पहले से तैयार ही रहता है लास्ट ईयर भी हमने देखा है तो इसको तो सिलेबस का पार्ट रखा ही नहीं गया है।
हम्म। हाँ।
तो बच्चे को हम अभी मोटा मोटा बोल सकते हैं कि भैया तू मेंस के पॉइंट ऑफ़ व्यू से अगर देख रहा है तो इसको छोड़ दे अगर जो अपना जनवरी अटेम्प्ट देना है बाकी एडवांस के पॉइंट ऑफ़ व्यू से तो सर इंपॉर्टेंट है वो तो करना ही है सर फिर बात ठीक है?
हम्म। हम्म। हाँ जी, बिल्कुल सर, बिल्कुल, हाँ।
तो सर आ, हमने फिजिकल केमिस्ट्री जो इलेवेंथ का पार्ट है उसमें सारे चैप्टर्स के बारे में बहुत ही अच्छे तरीके से सर आपने एक्सप्लेन किया है तो उसके लिए तो मैं आपका पहले तो शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। अब सर जो हमारा इतना अच्छा इंपॉर्टेंट डिस्कशन हुआ है तो क्यों ना सर एक लास्ट में हम हर एक चैप्टर के बारे में एक छोटा सा क्रिस्प दे ही दे बच्चों को कि भैया तेरे को इस पर्टिकुलर चैप्टर के ये टॉपिक्स तैयार करने हैं, अगर तेरे को एक मिनिमम जो बैरियर है उससे अबोव मार्क्स एग्जाम में स्कोर करना है। तो, तो सर आप एक बार प्लीज़ जो चैप्टर्स हमने डिस्कस किए हैं इनके बारे में एक, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उनको प्लीज़ बता दीजिए।
देखो, मैं अगर कंक्लूडिंग स्टेटमेंट देना चाहूँ तो बच्चे आप लोग नोट कर सकते हो। मोल कंसेप्ट में आपको जाना है कंसंट्रेशन टर्म्स पे, स्टोइशियोमेट्री यानी कि इक्वेशंस के बेसिस पे लिमिटिंग रिएजेंट, पीओएसी वगैरह के क्वेश्चंस होते हैं, परसेंटेज कॉम्पोजिशन और आपका एम्पेरिकल मॉलिक्यूलर फार्मूला पे क्वेश्चंस आते हैं। एटॉमिक स्ट्रक्चर की बात करें तो प्राइमरीली हमारे लिए क्वांटम नंबर इंपॉर्टेंट है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, बोर्स मॉडल। अगर डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस और हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को आप देखेंगे तो उस पर डायरेक्ट क्वेश्चंस ही आएँगे, और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट इतना कर लिया आपका एटॉमिक स्ट्रक्चर सब बढ़िया हो जाएगा। उसके बाद अगर हम बात करें रेडॉक्स रिएक्शंस पे तो प्राइमरीली तो मैं कहूँगा इक्विवेलेंस कंसेप्ट वही इंपॉर्टेंट है। फिर भी अगर साथ में आप करना चाहते हैं थोड़े बहुत question balancing of equations, oxidation number, types of redox reaction से आपको मिल जाएँगे। इसके बाद अगर हम बात करते हैं थर्मोडायनेमिक्स की, तो मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात तो वही है डेल्टा जी और स्पॉन्टेनिटी, यानी कि वही गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन जो है आपकी, उसी पे आपको जो है एम्फेसाइज करना है, delta G equal to delta H minus C delta S पे। इसके साथ साथ अगर आपको कुछ अच्छा पढ़ना है तो Kirchhoff's equation, delta H delta U का आपका वेरिएशन विद टेम्परेचर, और साथ में अगर आपने bomb calorimeter, heat of combustion वाले क्वेश्चंस कर लिए, थर्मोडायनेमिक्स की चिंता आपकी दूर हो जाएगी। जब हम केमिकल इक्विलिब्रियम पे आएँगे तो प्राइमरीली हमें लॉ ऑफ मास एक्शन की बात करनी है, केपी केसी, उनके रिलेशनशिप, इसके बारे में बातचीत करनी है। और इसके अलावा अगर आप इक्विलिब्रियम कांस्टेंट और डेल्टा जी के बारे में बात करने वाले जो हमारे पार्ट है वो होता है ना, delta G equal to minus R T L N K equilibrium, इसके रिलेशन पे आप ग्राफ्स वगैरह और देख लीजिए, आपका केमिकल इक्विलिब्रियम का काम भी हो जाएगा। और अगर हम आयनिक इक्विलिब्रियम की बात करें, नो डाउट पीएच कैलकुलेशंस पे आपके क्वेश्चंस आते ही आते हैं और इससे ज्यादा की हमें जरूरत नहीं है। और सॉल्युबिलिटी, बस इतना कर लिया हमारा हो जाएगा काम, दैट्स डन। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप लोग बच्चों ध्यान में रखना। मुझे लगता नहीं है कि इसके बाद आपके लिए कुछ भी ऐसी दिक्कत की बात बची है। आप हमारे बताए तरीके पे चलिए। सर मैं दावे के संग कह सकता हूँ बच्चे अगर हमारे तरीके से जाएँगे तो 99 परसेंटाइल तो छोड़िए सर, 99.5 परसेंटाइल भी इनकी मुट्ठी में है।
सर ऑब्वियस ही बात है ना सर, एक्चुअली अपन लोगों ने जो ये डिस्कशन किया है सर, एक्चुअली बच्चा उतना लेवल पे सोच नहीं पाता है, ब्रेनस्टॉर्म नहीं कर पाता है। वो उसको आप जो बताएँगे क्लास में जो पढ़ाते हैं सर वो उसको अच्छे से कर लेता है, न्यूमेरिकल्स अपन उसको देते हैं वो भी वो अच्छे से कर लेता है, लेकिन उसको जब वो पूरा सिलेबस उसका तैयार हो जाता है, चैप्टर कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद उसको किस तरीके से अप्रोच करना है, तो उसमें सर जो आपने आज हेल्प की है, तो मुझे लगता है कि बच्चों का एक तरीके से जो प्लानिंग वाला पार्ट है उसमें आपने बच्चों का टाइम भी बचा दिया है, साथ ही साथ एक उनको डेटा, साइंटिफिक डेटा जो आ, हमने लिया है मेंस के प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं, तो सर मुझे नहीं लगता कि इससे बेटर हम बच्चों की हेल्प कर पाते हैं। बाकी सर पढ़ना तो उनको है ही, तो जो काम उनके ऊपर है वो अपन ने उनके ऊपर छोड़ दिया है। बाकी जिस काम में हम उनकी हेल्प कर सकते हैं, जहाँ पर हमारा एक्सपीरियंस काम आता है, उसमें आपने आज बहुत ही अच्छे से सर एक्सप्लेन किया है इसको।
तो सर एलन का तो है ही, स्टूडेंट सेंट्रिक है एलन, जो बच्चों के लिए बेस्टेस्ट एलन हमेशा करेगा। और मैं आपको दावे के संग कह सकता हूँ ऐसी साइंटिफिक एनालिसिस ALLEN से पहले अभी तक किसी ने नहीं की है।
सही बात है सर, बहुत ही अच्छे से आपने एक्सप्लेन किया है।
ठीक।
हाँ। और सर हमारा कोट भी तो है ना कि आ, हम पढ़ाएंगे, हम हमारा जो एक्सपर्टीज है वो बच्चों के साथ शेयर करेंगे, तो अगर बच्चे हमारे आ, जो दिए हुए निर्देशानुसार अगर चलेंगे तो फिर together we will make difference.
Yes sir, together will make a difference. ठीक है बच्चों, फिर आज ये सारा वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करेंगे। होपफुली आप हमारे बताए तरीके पे चलेंगे और अपना मैक्सिमाइजेशन ऑफ मार्क्स अपने एफर्ट के संग कर लेंगे।
ठीक है, ठीक है sir, thank you so much for this video, thank you.
Thank you.